हेलो स्टूडेंट्स, इस लेक्चर के अंदर हम बात करने वाले हैं ह्यूमन आई के बारे में। ह्यूमन आई वो पोर्शन ह्यूमन का, ह्यूमन बॉडी का, जिससे अपन इस कलरफुल वर्ल्ड को देखते हैं। हमारी आई जो है वो बाहर से देखने पर हमको उसका एक बहुत छोटा पोर्शन दिखाई देता है। ये एक्चुअली में एक कैमरा की तरह वर्क करती है। इसको अगर अपन अंदर से देखें तो ये एक बॉल की तरह होती है, एक बॉल जिसका डायमीटर होता है 2.3 सेंटीमीटर। इसके अंदर बहुत सारे पार्ट होते हैं। अगर इसके पार्ट्स को हम एक एक करके देखें तो वो पार्ट जो हमको सबसे आगे से दिखता है, जब भी हम आई को देखते हैं आगे से, तो किसी की आई में जो पार्ट हमको विजिबल होता है वो पार्ट होता है कॉर्निया, आइरिस और प्यूपिल। ये तीन पार्ट हमको आई के आगे से विजिबल होते हैं। आई के स्ट्रक्चर की अगर मैं बात करूं, आई के अंदर सबसे आगे जो अपन को पार्ट दिखता है, ठीक है, जिसकी वजह से आई का कलर हमको दिखता है, किसी की आई अपन को ब्लू दिखती है, किसी की ग्रीन दिखती है, किसी की ब्राउन दिखती है, जनरली अपन को ब्लैक मिलती हैं। तो ये जो आइज़ के कलर हमको दिखते हैं, ये कलर एक्चुअली में हमको आइरिस का कलर दिखता है। हमारी आई के अंदर जो आइरिस है वो आइरिस एक कलर्ड कॉन्ट्रैक्टेबल डायफ्राम जैसा होता है, जो हमारी आई के जो सेंटर वाला पार्ट है, जिसको अपन प्यूपिल बोल रहे हैं, उसके साइज़ को कंट्रोल करता है। आइरिस में ये जो कलर हमको दिखता है, ये कलर एक्चुअली में एक पिगमेंट की वजह से होता है। हमको जिस कलर की आई अपनी दिखती है, हमारी आइरिस के अंदर जो पिगमेंट है वो उसी कलर को रिफ्लेक्ट करता है। जैसे मान लो इस डायग्राम के अंदर मुझे अपनी आई ग्रीन कलर की दिख रही है, तो मतलब उसका आइरिस मुझे ग्रीन दिख रहा है, और वो इसलिए है क्योंकि ये आई के अंदर जो पिगमेंट है वो ग्रीन कलर को रिफ्लेक्ट कर रहा है। लेकिन अगर मैं किसी का आई को देखूं और वो आई ब्राउन कलर की है, तो इसका मतलब क्या हो गया कि उसके अंदर ऐसा पिगमेंट है जो क्या कर रहा है, ब्राउन कलर को रिफ्लेक्ट कर रहा है, जिसकी वजह से वो ब्राउन कलर की आइरिस मुझे दिखती है। ठीक है, तो ये जो आइरिस वाला पार्ट है ये मेरे को आगे से फ्रंट से हमेशा आई में दिखेगा। इस आइरिस के बिल्कुल बीच में एक ऐसा पोर्शन जो हमको दिखता है, ब्लैक कलर का दिखता है, उसको हम बोलते हैं प्यूपिल। ये वो पोर्शन है जिस पोर्शन से लाइट रे, कोई भी लाइट अगर सामने से आएगी तो हमारी आई के अंदर, इस आई वॉल के अंदर एंटर करेगी।
आगे से लाइट रेज आती हैं, आइरिस पे इंसिडेंट होती हैं, आइरिस उनको रोकता है। आइरिस के बिल्कुल सेंटर में एक ऐसा पोर्शन है ब्लैक कलर का जिसको हम देखते हैं, वो पोर्शन एकदम होलो पोर्शन है, है ना, वो खाली जगह है। उस खाली जगह से लाइट हमारी आई के अंदर एंटर करती है। ये जो खाली जगह है जिसको अपन प्यूपिल बोल रहे हैं, ये एक्चुअली में एक सर्कुलर अपर्चर है जो आइरिस के बिल्कुल सेंटर पे है। इसका काम क्या है? ये एक्चुअली में हमारी आई के अंदर एंटर करने वाले लाइट के अमाउंट को कंट्रोल करती है। कंट्रोल करने से क्या होगा, हमको एक fix amount of light eye के अंदर रिक्वायर्ड होता है जिससे अपन चीज़ों को देख सकें। जब भी अपन बहुत ज़्यादा धूप में या बहुत ज़्यादा लाइट में जाते हैं तो वो लाइट हमारी आई के अंदर एंटर ना करे, तो उस लाइट के अमाउंट को रोकने के लिए हमारे जो प्यूपिल है वो अपने साइज़ को रिड्यूस करती है। अब प्यूपिल के साइज़ को तो कौन कंट्रोल करता है? आइरिस कंट्रोल करती है। तो एक्चुअली में क्या होता है कि प्यूपिल का साइज़ वो लाइट के साइज़ को कम करने, लाइट की क्वांटिटी को कम करने के लिए प्यूपिल का साइज़ छोटा होता है और उससे जो आइरिस है वो अपनी एक्सपेंड हो जाती है। आइरिस के एक्सपेंड होने से प्यूपिल का साइज़ छोटा हो जाता है। लेकिन जब हम ऐसी जगह जाते हैं लाइट कम है तो अपन को लाइट आई के अंदर ज़्यादा लाइट की रिक्वायरमेंट होती है। तो ज़्यादा लाइट की रिक्वायरमेंट होने के लिए प्यूपिल अपने साइज़ को इंक्रीज़ करता है और प्यूपिल अपने साइज़ को इंक्रीज़ करता है तो उसके लिए जो आइरिस है वो अपने को क्या करता है, कॉन्ट्रैक्ट करता है, जिससे प्यूपिल का साइज़ इंक्रीज़ हो सके। और प्यूपिल का साइज़ इंक्रीज़ होता है तो maximum amount of light eye के अंदर एंटर करती है, तो उससे हम लोग ईजिली देख सकते हैं। तो ऐसा अपन ने प्रैक्टिकली देखा भी है, जब भी अपन धूप के अंदर जाते हैं तो हमने देखा है कि अपनी आई के बिल्कुल सेंटर में जो ये होल है ये छोटा हो जाता है, और जब भी अपन कहीं अंधेरे में जाते हैं तो धीरे धीरे ये जो होल है ये अपना साइज़ इंक्रीज़ कर लेता है, which is called pupil. तो क्या काम आ रहा है ये? ये अपनी आई के अंदर एंटर करने वाले लाइट के अमाउंट को कंट्रोल कर रहा है। ठीक है, इसके बाद अगर हम बात करें आई का वो पोर्शन जो फ्रंट से हमको दिखता है, ट्रांसपेरेंट है, कॉन्केव शेप का है, जिसको हम बोलते हैं कॉर्निया। कॉर्निया ट्रांसपेरेंट पोर्शन है। ये कॉर्निया जो है ये आई के अंदर मैक्सिमम रिफ्रैक्शन को करता है। ये आउटर मोस्ट सरफेस है, ट्रांसपेरेंट पार्ट है, ठीक है। यहीं से लाइट अपनी आई के अंदर एंटर करती है। मतलब लाइट जब आएगी तो सबसे पहले जिस पार्ट को टच करेगी वो पार्ट कॉर्निया है, ठीक है। आप सामने से जो मेरे को शाइन करता हुआ पार्ट दिखता है, ट्रांसपेरेंट पार्ट, आइरिस से भी आगे वो कॉर्निया है, ठीक है। मैक्सिमम जो रिफ्रैक्शन होता है आई के अंदर लाइट का, लाइट जब भी एंटर करेगी तो लाइट रेज के थ्रू इमेज का फॉर्मेशन होगा। इमेज फॉर्मेशन जो होता है वो आई के पीछे आई बॉल पे होता है, तो उसके लिए रिफ्रैक्ट करना होता है लाइट को। तो रिफ्रैक्ट आपका आई का लेंस तो करता ही है, लेकिन उसके साथ और भी चीज़ें जो आई के अंदर ट्रांसपेरेंट हैं वो उसको हेल्प करती हैं उस रिफ्रैक्शन में। तो कॉर्निया भी उन्हीं में से एक पार्ट है जो मोस्ट ऑफ द रिफ्रैक्शन करता है इंसिडेंट लाइट का, ठीक है। ये जो कॉर्निया है हमको आगे से दिखता है, कॉन्केव शेप का होता है, ट्रांसपेरेंट है।
इस कॉर्निया के बाद बात करूँ तो एक लिक्विड, वाटरी लिक्विड जिसको बोलते हैं एक्वस ह्यूमर, वो अपनी आई के अंदर फिल्ड होता है। ये जो एक्वस ह्यूमर है ये फिल्ड होता है अपने लेंस और कॉर्निया के बीच में। एक्वस ह्यूमर जो है, इस एक्वस ह्यूमर का जो टेस्ट है वो होता है सॉल्टी, ठीक है, और इसका जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है वो है 1.33, ठीक। ये जो सॉल्टी लिक्विड है जिसको अपन एक्वस ह्यूमर बोल रहे हैं, ये एक्चुअली में लेंस को और कॉर्निया को न्यूट्रिशन प्रोवाइड करता है, ठीक है। लिक्विड है, वाटर ही लिक्विड है, वाटर का मतलब ही एक्वस हो गया, एक्वा, इसीलिए इसको क्या बोल रहे हैं अपन, एक्वस ह्यूमर बोल रहे हैं, ठीक है। अब अगर मैं बात करूँ आगे की, तो हमारी आई के अंदर कॉर्निया के पीछे एक्वस ह्यूमर और एक्वस ह्यूमर के पीछे आइरिस और आइरिस के पीछे होता है अपना आई लेंस। ये जो आई लेंस होता है, ये आई लेंस अपनी आई का लेंस है जो क्या करता है, रिफ्रैक्शन करता है। ये एक्चुअली में एक कन्वर्जिंग क्रिस्टलाइन लेंस होता है जो बना होता है जेली जैसे मटेरियल से। ये किसी भी सॉलिड मटेरियल से नहीं बनता, ये एक जेली जैसे मटेरियल से बनता है जो अपनी शेप को चेंज कर सकता है, ठीक है। इसका जो रेडियस है, रेडियस ऑफ कर्वेचर है आउटर मोस्ट सरफेस का, वो ग्रेटर होता है इनर मोस्ट सरफेस से। मतलब ये सरफेसेस की फॉर्म में होता है, ऐसा नहीं है सिंगल मटेरियल से बनेगा, ये सरफेसेस की फॉर्म में होगा। मतलब लेयर के ऊपर लेयर के ऊपर लेयर, जैसे ऑनियन के ऊपर लेयर्स होती हैं ना, layer then layer then layer then layer, तो इसी तरह अपना आई लेंस होता है जिसमें से जो internal most inner most part है उसका रेडियस ऑफ कर्वेचर मिनिमम होगा। जैसे जैसे अपन बाहर आते आएंगे उसका रेडियस ऑफ कर्वेचर इंक्रीज होता जाएगा। इसका जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है वो होता है 1.44। काम क्या है? काम वही है, अपने आई के अंदर इमेज फॉर्मेशन के लिए हमको लाइट रेज को रिफ्रैक्ट करना होता है, तो ये लाइट रेज को रिफ्रैक्ट करने का काम ही करता है, ठीक है। अब अपनी जो आई है, अपनी आई के अंदर टोटल 3 लेयर्स होती हैं, ठीक है। जो 3 लेयर्स है उसमें से जो आउटर मोस्ट लेयर है, क्लेरोटिक जिसको बोलते हैं, अपन को वाइटिश दिखता है, है ना, अपन को कॉर्निया के बगल में वाइटिश पोर्शन दिखता है ना, ये वो है। अब ये जो है ना, ये सबसे ज़्यादा हार्ड पोर्शन है, ठीक है। ये क्या करता है, वाइट कलर का अपन को दिखता है और ये सेफ्टी प्रोवाइड करता है अपनी आई को। उसके अंदर जो पोर्शन है which is called choroid, ये कोरॉइड जो पोर्शन है ब्लैक कलर का होता है, दूसरे नंबर की लेयर, सेकंड नंबर की लेयर है ये। ये जो लेयर है ये ब्लैक कलर की होती है, सेकंड नंबर की लेयर है। इसकी जो इनर सरफेस है ये ब्लैक क्यों है? ब्लैक इसलिए है क्योंकि ये अपनी आई के अंदर एंटर करने वाली एक्स्ट्रा लाइट को एब्जॉर्व करती है। अगर गलती से भी एक्स्ट्रा लाइट अपनी लाइट आई के अंदर एंटर कर जाए, लाइट का रिफ्लेक्शन बार बार हो अंदर, तो वो नहीं हो, उसको रोकने के लिए जो सेकंड लेयर है वो होती है which is black, और ये क्या करती है, एक्स्ट्रा लाइट को एब्जॉर्व करती है, ठीक है।
सबसे अंदर जो लाई अपना पोर्शन है, सबसे अंदर वाली जो लेयर है वो is called retina. ये इनर मोस्ट ट्रांसपेरेंट सरफेस है। ये एक्चुअली में एक फिल्म है जो ऑप्टिक नर्व से, नर्व से बनी हुई होती है, ठीक है, जो क्या कर रही है, आई के बैक सरफेस को कवर कर रही है, ठीक है। रेटिना में एक्चुअली में रेटिना ही वो पोर्शन है जहाँ पे अपनी इमेज फॉर्मेशन होता है। इस रेटिना में सेंस करने के लिए ऐसे मान लो कुछ सेंसर्स होते हैं, ठीक है। एक्चुअली वो हैं तो नर्व्स ही, उनको सेंसर्स में इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि वो जो लाइट वहाँ पे इमेज फॉर्मेशन हो रहा है उसको सेंस करती हैं, ठीक है। अब वो जो सेंस कर रही हैं सेंसर्स हैं, वो रोड्स या कोन्स होती हैं। रॉड्स सिंपल जिसको रोड बोलते हैं या फिर कोन होती हैं। ये रोड्स और कोन्स जो हैं ये क्या करती हैं, इनमें से जो रोड्स हैं वो तो इंटेंसिटी ऑफ लाइट को सेंस करती हैं और कोन जो हैं वो कलर को सेंस करती हैं, ठीक है। अब ये जो कोन्स एंड रोड्स हैं ये रेटिना के ऊपर हैं, जब इन इमेज फॉर्मेशन होगा लाइट की इंटेंसिटी और कलर को ये सेंस करेंगे और यहाँ से सेंस करके ये इनको इलेक्ट्रिकल सिग्नल की फॉर्म में एक नर्व्स, जिनको ऑप्टिक नर्व्स अपन कहते हैं, उनके थ्रू ब्रेन तक पहुँचाती हैं, ठीक है। अब क्या है कि भाई ये जो बिल्कुल सेंटर पार्ट है, है ना, आई की शेप कैसी है, बॉल जैसी है, तो इसी बॉल जैसी शेप को मेंटेन रखने के लिए भी एक लिक्विड फील्ड होता है जिसको विट्रस ह्यूमर अपन बोलते हैं। अगर ये विट्रस ह्यूमर यहाँ नहीं होता, ये भी वाटर लिक्विड है, जेली जैसा जेली जैसा लिक्विड है, है ना, जेली जैसा मटेरियल है, अगर ये यहाँ नहीं होता तो अपनी आई बॉल का जो शेप है वो भी राउंड नहीं होता, ठीक है। तो ये अपनी आई बॉल की शेप को क्या बना के रखता है, राउंड बना के रखता है, ठीक है भाई। अब क्या है कि जब सेंस कर लेते हैं कौन, कौन एंड रॉड रेटिना के अंदर इमेज को, तो वो इमेज जो फॉर्मेशन हुआ है उस इमेज को यहाँ से पहुँचाते हैं, कहाँ इमेज को पहुँचाते हैं ऑप्टिक्स नर्व्स के थ्रू। एक नर्व्स होती हैं जिनका कनेक्शन ब्रेन के साथ होता है, ऐसे मान लो कोई भी वायर होते हैं जिनका कनेक्शन ब्रेन के साथ होता है, या जो इमेज बन रही है उसको इलेक्ट्रिकल सिग्नल की फॉर्म में आई तक पहुँचाते हैं, ठीक है। अब देखो मैं वापस लेंस पे आऊँ तो अपना लेंस जो है वो क्या करता है, लेंस सारी, लेंस क्या करता है, लेंस सारी लाइट रेज जो सामने से आ रही है ना उनको फोकस करता है पीछे रेटिना पे, रेटिना में फोकस करता है, इमेज फॉर्मेशन करता है। अब जब भी अपन अपने आई के थ्रू देखते हैं तो देखो दूर वाले ऑब्जेक्ट को भी देख सकते हैं, अपन पास वाले ऑब्जेक्ट को भी देख सकते हैं। तो देखो दूर वाले ऑब्जेक्ट को जब अपन देख रहे हैं तो लाइट रे ऑलमोस्ट पैरेलल आती हैं, तो पैरेलल लाइट रेज आ रही हैं उनको भी रेटिना पे ही फोकस करना है, ठीक है। अच्छा एक्चुअली में जहाँ फोकस करते हैं ना लाइट रेज को रेटिना पे, उस पॉइंट को बोलते हैं येलो स्पॉट। ये जो येलो स्पॉट है मोस्ट सेंसिटिव पार्ट है, येलो स्पॉट इसलिए बोल रहे हैं येलो इस कलर का होता है, ठीक है, मोस्ट सेंसिटिव पार्ट है। यहाँ बनने वाली लाइट रे का एकदम क्लियर सिग्नल अपने ब्रेन तक पहुँचेगा, ठीक है।
अब क्या है कि भाई लाइट रे दूर वाली इमेज ऑब्जेक्ट का भी इमेज वहीं बना रही है, पास वाले ऑब्जेक्ट का इमेज भी वहीं बना रही है। अगर दूर वाला ऑब्जेक्ट ऑलमोस्ट पैरेलल लाइट रेज होंगी, अब पैरेलल लाइट रेज होंगी तो वहीं वो फोकस हो रही हैं, है ना। ऐसे ही मान लो कोई ऑब्जेक्ट पास में है, तो पास में है तो क्या होगा, पास में ऑब्जेक्ट है तो उससे आने वाली लाइट रेज भी वहीं फोकस हो रही हैं। तो दूर वाले ऑब्जेक्ट से आने वाली लाइट रेज को लेस रिफ्रैक्ट करना पड़ेगा, लेस बेंड करना पड़ेगा, लेकिन पास से आने वाली लाइट रेज है ना, उनको और बहुत ज़्यादा बेंड लेंस को करना पड़ता है। मतलब पास वाले ऑब्जेक्ट के लिए उसको ज़्यादा बेंडिंग चाहिए, ज़्यादा रिफ्रैक्शन करना है, दूर वाले ऑब्जेक्ट के लिए कम रिफ्रैक्शन करना है। और लेंस एक ही है, वही पास वाले ऑब्जेक्ट को दिखा रहा है, वही दूर वाले ऑब्जेक्ट को दिखा रहा है, तो लेंस तो अपन चेंज नहीं कर सकते कि दूर वाले ऑब्जेक्ट के लिए सेपरेट लेंस ले लें, है ना, पास वाले ऑब्जेक्ट के लिए सेपरेट लेंस ले लें, जैसे दोनों की फोकल लेंथ डिफरेंट हो जाए और वो एक ही डिस्टेंस पे क्या कर सकें, फोकस कर सकें। ठीक है, तो लेंस एक ही है तो अपना लेंस जेली लाइक मटेरियल से बना है तो वो एडजस्टेबल होता है। अब वो एडजस्टेबल जो है वो खुद नहीं है, वो एक्चुअली में एडजस्टेबल है कुछ मसल्स के थ्रू, जिनको अपन बोलते हैं सीलियरी मसल्स। ठीक है, ये सीलियरी मसल्स लेंस के ऊपर और नीचे होती हैं। ये सीलियरी मसल्स जो हैं, मसल्स ही हैं, नर्व्स हैं, ये क्या करती हैं, ये अपने लेंस के साइज़ को कंट्रोल करती हैं। लेंस मान लो दूर वाले ऑब्जेक्ट को, अगर उसको दूर वाले ऑब्जेक्ट की इमेज उसको बनानी है तो दूर वाले ऑब्जेक्ट की इमेज बनाने के लिए लेंस का जो विड्थ है वो कम होनी चाहिए, ठीक है, जिससे वो क्या करे, लेस रिफ्लेक्ट करे। तो सीलियरी मसल्स क्या करती हैं, उस लेंस को खींचती हैं ऊपर से और नीचे से, उसको एक्सपेंड करती हैं और एक्सपेंड करने से दूर वाले ऑब्जेक्ट की इमेज रेटिना पे बनती है। लेकिन अगर पास वाले ऑब्जेक्ट की कोई इमेज अपन को रेटिना पे बनानी है तो उसके लिए अपन को ज़्यादा रिफ्लेक्शन करना पड़ेगा, लेंस की थिकनेस ज़्यादा होनी चाहिए, और लेंस की थिकनेस ज़्यादा करने के लिए लेंस को मोटा होना चाहिए, तो मोटा करने के लिए वो जो सिलियरी मसल है ना उसको फ्री छोड़ देती हैं। तो फ्री छोड़ देती है तो क्या होता है कि वो पास वाले ऑब्जेक्ट को मोर रिफ्लेक्ट कर सकता है, तो भी अपन की जो इमेज फॉर्मेशन है वो रेटिना पे ही हो जाएगा। तो इस तरह सिलियरी मसल क्या करती हैं, आई लेंस के साइज़ को कंट्रोल करके और अपना जो लेंस है उसके थ्रू इमेज फॉर्मेशन एक ही पॉइंट पे कर सकती हैं। ठीक है, अभी सीलियरी मसल जो हैं ये ऐसा कर पा रही हैं, कैसा कर पा रही हैं कि भाई दूर वाले ऑब्जेक्ट के लिए पास वाले ऑब्जेक्ट के लिए उसको कॉन्ट्रैक्ट कर रही हैं, उसको एक्सपेंड कर रही हैं। तो लेंस अपना कैसा है, लेंस अपना एडजस्टेबल है। तो एडजस्ट होने की जो पावर होती है ना अपने लेंस की, इसको बोलते हैं अकोमोडेटिंग पावर और पावर ऑफ अकोमोडेशन। ठीक है, तो अपना जो नेक्स्ट टॉपिक होगा वो भी पावर ऑफ अकोमोडेशन या अकोमोडेटिंग पावर ही होगा। ठीक है, तो ये अपनी हो गई ह्यूमन आई।